लोकसभा चुनाव 2024 का मतदान संपन्न हो चुका है और इसी के साथ अब जनता चुनाव के परिणाम का बेसब्री से इंतजार कर रही है। लेकिन इन सब के बाद देश के तमाम न्यूज चैनल्स द्वारा दिखाए गए एग्जिट पोल के आंकड़ों के बाद से विपक्ष काफी परेशान नजर आ रहा है। जहां एक ओर इन Exit Polls को राहुल गांधी मोदी का पोल बता रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर इन सब के बीच सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने एग्जिट पोल को लेकर ट्वीट करते हुए इसकी पूरी क्रोनोलॉजी समझा दी है। बता दें कि तमाम मीडिया चैनल्स द्वारा दिखाए गए एग्जिट पोल को लेकर Akhilesh Yadav ने एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा कि विपक्ष ने पहले ही घोषित कर दिया था कि भाजपाई मीडिया भाजपा को 300 पार दिखाएगा, जिससे घपला करने की गुंजाइश बन सके। आज का ये भाजपाई एग्जिट पोल कई महीने पहले ही तैयार कर लिया गया था, बस चैनलों ने चलाया आज है। इस एग्जिट पोल के माध्यम से जनमत को धोखा दिया जा रहा है। इस एग्जिट पोल को आधार बनाकर भाजपाई सोमवार को खुलने वाले शेयर बाजार से जाते जाते लाभ उठाना चाहते हैं। अगर ये एग्जिट पोल झूठे ना होते और सच में भाजपा हार ना रही होती तो भाजपा वाले अपनों पर ही इल्जाम ना लगाते। भाजपाइयों के मुरझाए चेहरे सारी सच्चाई बयां कर रहे हैं। भाजपा ये समझ रहे हैं कि पूरे देश का परिणाम चंडीगढ़ के मेयर के चुनाव की तरह बदला नहीं जा सकता, क्योंकि इस बार विपक्ष पूरी तरह से सजग है और जन आक्रोश भी चरम पर है। भाजपा से मिले हुए भ्रष्ट अधिकारी भी सर्वोच्च न्यायालय की सक्रियता देखकर धांधली करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे। साथ ही वो जनता के क्रोध का भी शिकार नहीं होना चाहते। इंडिया गठबंधन के सभी कार्यकर्ता, पदाधिकारी और प्रत्याशी ईवीएम की निगरानी में एक प्रतिशत भी चूक न करें। इंडिया गठबंधन जीत रहा है, इसलिए चौकन्ने रहकर मतगणना कराएं और जीत का प्रमाण पत्र लेकर ही विजय का उत्सव मनाएं। फिलहाल इन एग्जिट पोल को लेकर सवाल और बयान का ये सिलसिला तो चलता ही रहेगा, लेकिन इन सब के बीच अब बस एक दिन का समय है जब परिणाम जनता के सामने होंगे और चुनाव का परिणाम आने के साथ ही साफ हो जाएगा कि देश में फिर से एक बार मोदी सरकार आएगी या गठबंधन सत्ता बदलने में कामयाब हो जाएगी। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ।